इडिये के रिमान पर जब से दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल गए है तब से आप और बीजेपी के भी जवर्दस थंगामा मचा हुआ है बीजेपी जहां केजवाल का स्थीफा मांग रही है तो वहीं दूसी तरफ आमादमी पाती अलान कर रही है कि केजवाल जेल से ही दिल्ली सरकार चला सकते हैं इस दावे ने उस वक्तूल पकड़ लिया जब दिल्ली सरकार में मद्वी आतिशी ने एक चित्थी से दावा किया कि सीमकेजवाल ने जेल से दिल्ली में पानी सप्लाई को लेकर एक सीधा आदेश उन्हें दिया है इस दावे के बाद से दिल्ली की सियासत में कोहराम मचना शुरू हो गया है आपका भाई आपका बेटा लोहे का बनाए सौ करोड के शराब भोटाले ने दिल्ली सरकार को उस दौर में पहुँचा दिया है जहां आपके जिवाल एडी की कस्टडी में जेल से सरकार चलाने को मजबूर हो गए है आप इन तीन तस्वीरों से समझे इस वक्त दिल्ली में चल क्या रहा है पहली तस्वीर में दिल्ली सरकार में मंत्री आधिशृ दावा कर रही है कि सियम के जिवाल ने दिल्ली में होली के मौके पर पानी की सपलाई सही तरह से बनी रही से लेकर के जिवाल ने जेल से पहला आदेश उन्हें दिया है दूसरी तस्वीर मुख्यमंत्रिय अर्विंद के जिवाल की है जो इस वक्त E.D. की रिमान पर है और उनसे लागतार पूचता चो रही है 28 मार्च तक के जिवाल E.D. की रिमान पर हैंगे जब की तीसरी तस्वीर में बीजेपी के नेता जेल से सरकार चलारे का दावा करने वाले आप नेताओं पर भड़क रहे हैं और इसे दिल्ली सरकार की ज्रामे बाजी बता रहे हैं सौ करोड के शराब घोटाले को लेकर दिल्ली में जबरदस्त घदर मचा हुआ है बीजेपी के जवाल सरकार के खलाफ प्रदर्शन कर रही है तो ही आप के जवाल की गिरफतारी और डिमांड को लेकर केंद सरकार की तानाशा ही बता रही है आप ये भी जान लीजिए कि क्या वाकई में जेल से सरकार चलाना के जवाल के लिए आसान रहेगा क्योंकि इसमें कई ऐसे पेच हैं जो वाके के जवाल के लिए बड़ी चुनौती सावित होंगे इसलिए बीजेपी बार बार कह रही है कि के जवाल को मुख्यमत्री पत्पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए उन्हें इस्तिफा दे देना चाहिए इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा इडी अलाइंस इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा सी बी आई अलाइंस मैं कहूँगा क्रप्शन के लोग जो जेल पर हैं जो बेल पर हैं उनका अलाइंस एक बात बहुत स्पष्ट है इंडी अलाइंस का परपस ये था मैं बार बार कहता था जेल और बेल से बचना आज स्पष्ट हो गया इसी इंडी अलाइंस की कॉंग्रेस ने अरविंद केजरिवाल जी के खिलाफ कंप्लेंट करके कहा था इन पे कारवाई करो आज जब से अरविंद के जिरिवाल जी के गिरफ़तारी हुई है ना सिर्फ आम लोग बलकि पूरा विपक्ष एक जुट हो करके इस ताना साही के खिलाफ खड़ा हुआ है अगर मुख्यमंत्री सरयाम गिरफ़तार हो सकता है तो इस देश के अंदर तोर अपनी आवाज उठा सकता है अगर कितनी पुरानी पार्टी का खाता सील हो सकता है हर व्यापारी जो इनको चंदा नहीं देगा जबर्दस्ती उसका खाता सील होगा सवाल है क्या कोई CM जेल से सरकार चला सकता है अगर कोई CM जेल में बंध हो तो क्या वो सरकारी फाइलों पर दस्खत कर सकता है क्या वो कैबिनेट की बैठखक ले सकता है और क्या वो अपने मंत्रियों से जेल में मुलाकात कर सकता है शरम नाकृत्य करके जो जेल गया है वो जेल से सरकार चला रहा है यह देश की जनता को दिख गया अरविंद केजरिवाल जी का असली चेहरा उनकी भरष्ट सोच और केवल पैसा कमाने वो राजनीती में आये थे अपनी जेब भरने आये थे जब एंजियो चला के जेबें भर के दिल नहीं भरा तो भ्रष्टा अचार करके एक के बाद स्वास्थे मंत्री शराब मंत्री शिक्षा मंत्री सब जेल में हैं सांसस से लेके उप मुख्य मंत्री और मुख्य मंत्री जिसके जेल में हो वो कैसी सरकार चलाते होंगे दिल्ली की जनता ठगी हुई मैसूस कर र अब सारे विपक्ष को निप्ताने में जेल में डालने में लग गई है विपक्ष जो जनता की आवाज उठाता था जनता की सवाल उठाता था उसको रोका जाएगा जेल में बंद एक सीम क्या क्या कर सकता है और क्या नहीं ये सवाल अरविंद के जिवाल की गिरफतारी के बाद हर किसी के मन में घूम रहा है तो चलिए देश के संबिधान में और कानून की किताम में इन सवालों के जवाब ढूनते हैं जेल से सरकार चलाना कितना प्रैक्टिकल होगा ये जेल के नियमों से लेकर जेल परशासन की इजाज़त वर निर्फर करता है क्या सीम के जिवाल जेल से वीडियो कांफरेंसिंग के ज़रिये या सभी मंत्रियों को बुलाकर कैमिनेट मिटिंग कर सकते हैं फाइलों पर दस्खत कर सकते हैं ये पूरी तरह से जेल परशासन की मंदूरी पर निर्फर करता है बिना जेल परशासन की मंदूरी के सीम के जिवाल कैमिनेट मिचिक नहीं कर पाएंगे यानि कि अगर अर्विन के जिवाल से इस्तिफा नहीं देते हैं और जेल से इस सरकाद चलाने की मनशा रखते हैं ते इसमें जेल प्रशासन की बहुत बड़ी भूमिका होगी नर्शे माराओ जी पर केस चले हैं तो कोई ये बड़ी बात नहीं है और कोई नहीं बात नहीं है दिल्ली सरकार के मंत्री और आपके नेता दावा कर रहे हैं कि के जिवाल पूरी तरह से जेल से सरकार चलाने को तैयार है यही वज़ा है कि जब दिल्ली सरकार में मंत्री आतरशी ने कि जिवाल के ओर्डर वाले पत्र को पढ़कर मिडिया के सामने सुनाया तो सवाल उठने लगी कि क्या कि जिवाल ने जिल से सरकार चलाना शुरू कर दिया है क्योंकि दिल्ली सरकार में मंत्री आतरशी के मताबिक के जिवाल ने होली के मद्दे नजर दिल्ली में पानी की सप्लाई की कोई कमी ना रहे इसे लेकर जेल से अपना पहला ओर्डर मंत्री आतरशी को दिया है जरा देखिए कि जवाल के पहले ओर्डर में क्या लिखा है मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ हिलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याइं हो रही है इसे लेकर मैं चिंती थूँ चुकि मैं जेल में हूँ इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीब नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुखे सचीय समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दिचिए ताकि जनता को किसी तरह की परिशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंट और समुची समधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उपरा जिपाल महुदे का भी सहयोग ले वे भी आपकी मदद जरूर करेंगे अर्विन केजरिवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याओं हो रही है इसे लेकर मैं चिंतित हूँ चूकी मैं जेल में हूँ इस वज़े से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजी मुखे सचे समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जन्ता को किसी तरहां की परिशानी ना हो जन्ता की समस्याओं का तुरंत और समूचित समाधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उपरा जिपाल महोदे का भी सही ओग ले दिल्ली के मुखे मंतरी के दफ्तर को इलीगल तरीके से अपरेट किया जा रहा है दिल्ली के मुखे मंतरी के दफ्तर को हाईजेक किया हुआ है जिस अफसर को अर्विंद केज रिवाल जी ने मुख्य मंत्री के तौर पर अपने साथ लगा रखा हो और उसकी इजाज़त दिल्ली के लेफिनेंट गुवर्नर साब ने दियो केवल और केवल उसी को अधिकार है चिठी इशू करने का वह भी तब जब मुख्य मंत्री जी उ जिसका नाम बता नहीं है ये बिना ऑफिस ओर्डर जो है बिना किसे नंबर के है अब ऐसे हालात में सवाल उठ रहे हैं कि क्या कि जिवाल को एहसास हो गया है कि वो जेल में लंबे वक्त तक रह सकते हैं या फिर लोग सभाच चुनाव को लेकर कि जिवाल जेल से जनता के बीच सानभूती हासिल करने की कोशिश में हैं क्योंकि आप नेता जेल में बंद के जिवाल के पक्ष में महाल बनाने लगे हैं बीजेपी का आरोप है कि दिल्ली सरकार ड्राम बाजी पर उतराई है और इसलिए अब 31 मार्च को दिल्ली के राम लिला मैदान में रैली करने क आइलान किया जा रहा है आपके दावे के मताबिक इंडिया गठवंदर पूरे दमखम के साथ 31 मार्च को दिल्ली के राम लिला मैदान में रिशाल रैली करने जा रही है आपके इस आइलान के बाद से बीजेपी इंडिया गठवंदर पर हमला और हो गई है आपका कहना है क मोदी सरकार के खिलाप लोग तंतर को बचाने के लिए ये रैली होने जा रही है कि जम्दान की कसम खाने वाला बंचों की लगों को छोड़े जम्दान की शपत लेने वाला सरकार का भुख्या गुरासत में हो दिल्ली ने ये करण कभी ना पेशिक किया ना तो भी सोचा अरा दिल्ली की ज़ता इसे देखे लोगा सेक्डों रेड के बाद हजारों लोगों को क्वेश्चन करने के बाद आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता किसी भी मंत्री किसी भी कार्यकरता के पास से एक रुपे की भी प्रसीड्स आफ क्राइम की रिकवरी नहीं हुई के जवाल पर मचे घदर के बीच एडी सी एम के जवाल और बी आरिस के के कविता से पूछ ताच कर सकती है सुत्रों से जो ख़वरे आ रही है वो तो यही संकेत दे रही है दिले शराब नीती मामले में मुख्यमंत अर्विंद के जिवाल और बियार इसके नेता के एक कविता को आमने सामने बैठा कर पूछ ताच हो सकती है एडी ने के कविता को 15 मार्च को हैदरावाद से गिरफतार किया था जबकि के जिवाल को शराब नीती केस में 21 मार्च को अरिस्ट किया गया एडी के मुताबिक मुबाइल का डेटा डिलीट किया गया है ताके शराब घोटाल इसे जुड़े कुछ सबूतों का पता न चले इसे लेकर जो फोरैंसिक रिपोर्ट आई थी उस सिल्सिले में भी के कविता से पूछ ताच कर नी है एडी के सुत्रों की माने तो कविता और के जिवाल से एक ही जैसे सवाल अलग अलग बेठा कर किये जाएंगे दिली का सौ करोड का शराब घोटाला मुख्यमंत्री के जवाल और बियारिस की नेता के कविता के गले की हड़ी बन चुका है दिली शराब नीती में मनिश सिसोदिया और संजे सिंग पहले से ही हिरासत में है इस मामले में अब अरविद के जवाल की गिरफतारी भी हो चुकी है के जवाल 28 मार्स तक एडी की हिरासत में रहने वाले हैं जहां उनसे जाच एजेंसी पूछ ताच कर रही है एडी की गिरफतारी के खिलाफ के जवाल ने दिली हाई कोट का दर्वाजा भी खटखटाया था हलाकि उन्हें अदालत से कोई रहत नहीं मिली है और कोट ने उनकी याचका पर ततकाल सुनवाई से इनकार कर दिया है वहीं बियारिस नेता के कविता को 26 मार्स तक एडी की रिमान पर भेज दिया गया है कुल मिलाकर अब देखना होगा कि क्या आप के रहली और सड़क पर पदरशन के जवाल की मुसीवत कम कर पाएंगी या नहीं